हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका CHSL का पेपर हुआ है पहली शिफ्ट का। दोस्तों बेहद आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने बच्चों से बात की है तो दोस्तों पेपर बहुत आसान था। इन्होंने 170 अटैम्प्ट किए और दो गाइस इनकी 90% से ज़्यादा इनकी एक्यूरेसी है। तो दोस्तों अगर आपको यकीन नहीं आ रहा, जल्दी से देख लेते हैं, सभी सवालों को फटाफट कर लेते हैं, सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुँच जाओगे, क्योंकि दोस्तों जो आपका पेपर था वो बहुत ही आसान था, जो कि बच्चों के द्वारा बताया गया। देख लेते गाइस पहले शिफ्ट में क्या-क्या आपके सवाल पूछे गए। तो गाइस अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, 2021 में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. आपको करना क्या है, जो ये नीचे लाल कलर का बटन दिया गया है इसको दबाकर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइज देख लेते हैं पहले शिफ्ट में आपके क्या-क्या सवाल पूछे गए। तो गाइज पहला सवाल आपके सामने है, भारत और किस देश के बीच में इंद्र युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है? तो गाइज ये किया जा रहा है भारत और रसिया के बीच में। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइज, देखते हुए जरूर चलेंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर को क्या कहा जाता है? तो गाइज इसको कहा जाता है इंदिरा गांधी नहर। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, Bharat world press freedom index 2020 में कौन से स्थान पर रहा? तो गाइज ये रहा 142वें स्थान पर, यानी 142 इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारत में चरमपंथी आंदोलन के जनक कौन थे? तो गाइज इनका नाम था बाल गंगाधर तिलक। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया था? तो गाइज ये किया था नरिंदर कंपनी ने, आपको याद रखना है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। गाइज कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है। एक सवाल ये भी पूछा गया, बाण भट्ट सॉरी बाण भट्ट किस सम्राट के दरबारी कवि थे? तो गाइज ये हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइज। देख लेते अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, वायु का वेग किसके द्वारा नापा जाता है? तो गाइज ये नापा जाता है एनीमोमीटर के द्वारा। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, अहमदाबाद स्थित अभय घाट किसका समाधि स्थल है? तो गाइज ये आपका मोरारजी देसाई का एक समाधि स्थल है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, इजराइल की राजधानी क्या है? तो गाइज इजराइल की राजधानी क्या है? जेरूसलम। जेरूसलम इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं गाइज अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया आज के पेपर में, एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो गाइज इनका नाम है गुन्नार मिर्डल। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया रीजनिंग का। दोस्तों बहुत आसान सवाल था, इसको जरूर करके जाएंगे। कैसे करना था? इनमें आपका कोई भी अंतर नहीं है, इसका अनुपात ये है, इसका अनुपात आपको बताना था। इनमें आपका कोई भी अंतर नहीं है। एफ जी एच आई ये आपके डायरेक्ट लिखे गए हैं। आगे O P O P Q R, इनमें कोई अंतर नहीं है, लेकिन गाइज अंतर है यहाँ पर। आई का कोड होता है नौ और ओ का कोड होता है पंद्रह, अंतर कितना है? छः का। तो गाइज अगले में भी अंतर कैसे होना चाहिए? यहाँ पर आपका कोई अंतर है बी सी डी ई, तो गाइज यहाँ पर कोई अंतर नहीं है, लेकिन अंतर बनाना है यहाँ पर कितना? छः, इधर भी छः था। तो गाइज ई का कोड कितना होता है? पाँच, तो पाँच और छः ग्यारह। तो गाइज जो ग्यारह होगा, ग्यारह किसका कोड होगा? ये होगा आपका के का। लेकिन अब हमें चार ऐसे नंबर, चार ऐसे लेटर लिखने हैं जिनमें कोई अंतर ना हो, के एल एम एन। तो दोस्तों यही सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइज, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, एक आयत की लंबाई में दस परसेंट वृद्धि तथा चौड़ाई में दस परसेंट कमी करने पर इसके क्षेत्रफल में क्या प्रभाव पड़ेगा, बढ़ेगा या घटेगा? मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये लंबाई ये चौड़ाई, लंबाई पहले अगर दस थी बढ़ के कितनी होगी? ग्यारह। चौड़ाई पहले दस थी तो घट के कितनी होगी, क्योंकि चौड़ाई में आपकी कमी आई है तो ये नौ हो गई। तो गाइस जो आपका पुराने वाला क्षेत्रफल था वो कितना हो गया? सौ। नए वाला क्षेत्रफल क्या होगा? निन्यानवे, क्योंकि दोस्तों इनकी गुणा होगी। अब देखो परसेंटेज इंक्रीज आपको या डिक्रीज निकालना है तो कैसे करेंगे? नए वाले में से पुराने वाला घटा देंगे, यानी निन्यानवे में से सौ घटाएंगे और पुराने वाला नीचे रख देंगे, गुणा कर देंगे सौ की परसेंटेज निकालने के लिए। सौ से सौ कट जाएगा, ऊपर बचेगा minus one percent. Minus one percent आपका राइट आंसर हो जाएगा। माइनस क्या बता रहा है कि आपका एक परसेंट आपकी कमी हो जाएगी किसमें? क्षेत्रफल में, यह आपको याद रखना है। तो राइट आंसर हो जाएगा वन परसेंट की कमी।
तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे बेहतरीन तरीके से। अगर आपको लगता है वीडियो मेहनत से बनती है तो लाइक कर देंगे। सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपसे ये भी बेहतरीन पूछ लिया गया, यदि यदि सॉरी यदि किसी कोड भाषा में कश्मीर को ऐसे लिखा जाता है तो इसको कैसे लिखा जाएगा? लॉजिक लगाओ गाइस, आपको क्या करना है, कॉपी पेस्ट मेथड लगाना है। जो यहाँ पर लिखा हुआ है इसी को लिख देना है इधर। आर को क्या लिखा है इसने यहाँ पर, आर को क्या लिखा है, आर को लिखा है गाइस तीन, तीन यहाँ पर रख देंगे। आई को क्या लिखा है इसने, पाँच, पाँच यहाँ पर रख देंगे। एम को क्या लिखा है गाइस इसने, सात, सात यहाँ पर रख देंगे। एस को क्या लिखा है गाइस इसने, चार, चार यहाँ पर रख देंगे। एच को क्या लिखा है गाइस इसने, दो, दो यहाँ पर रख देंगे। ए को क्या लिखा है, ए को लिखा है एक, एक यहाँ पर रख देंगे। अब बची के, के को क्या लिखा है, आठ, आठ यहाँ पर रख देंगे। तो दोस्तों यही सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल भी देख लेते हैं कैसे आपको करना था। एक सवाल गाइस ये भी पूछा गया, सौ से कम की सभी विषम संख्याओं का औसत बताओ। विषम संख्या वो होती है जो दो से भाग नहीं होती। सौ से कम के बारे में बात कर रहा है, यानी निन्यानवे आखिरी संख्या होगी, पहली संख्या होगी एक, तीन, पाँच, कहाँ तक जाएगी, निन्यानवे तक। तो गाइस ये हो जाएगा आपका एक प्लस निन्यानवे और भाग कर देंगे दो से, ये आएगा आपका पचास, सौ बटे दो। तो पचास इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपसे ये भी बढ़िया पूछा गया, इसको करके जरूर जाना। तीन व्यक्तियों की वर्तमान आयु का अनुपात दिया गया है। आठ साल पहले इनकी उम्र का योग कितना था, छप्पन। इनकी वर्तमान आयु आपको बतानी है। देखो इसने बोला है आठ साल पहले इनका जोड़ कितना था, छप्पन। तो इसको वर्तमान में बनाने के लिए क्या करेंगे, इसमें जोड़ देंगे आठ, क्योंकि आठ साल पहले बोल रहा है कितने लोग हैं टोटल, तीन। तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका छप्पन प्लस चौबीस, तो ये आएगा आपका अस्सी। तो ये आपका वर्तमान का जोड़ आ गया किनका, उम्र का, और ये आपकी वर्तमान अनुपात है। तो ये टोटल कितना है, ये है गाइज आपका टोटल सोलह, सोलह नहीं दोस्तों ये आपका बीस है। अब बीस की वैल्यू किसके बराबर है, इस अस्सी के। एक की वैल्यू क्या हो जाएगी, चार। अब क्या करना है, हमें गुणा करनी है किसमें, इस चार की गुणा यहाँ पर कर देनी है। तो क्या आएगा, चार चौक सोलह, एक की उम्र सोलह आ जाएगी, चार की सात में गुणा करेंगे अट्ठाईस आएगा, चार की गुणा नौ में करेंगे तो आएगा छत्तीस। तो गाइज सोलह अट्ठाईस छत्तीस इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। ठीक है गाइज, ये इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते गाइज, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप 2021 में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, तो नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। दोस्तों पेपर का लेवल आसान था, आप आराम से कर सकते थे।